देखिए, इस वीडियो में हम indexing पढ़ेंगे इन mongodb. मान लीजिए आपके पास एक कलेक्शन है, उसमें कुछ डॉक्यूमेंट्स हैं। इस समय मेरे पास तीन डॉक्यूमेंट्स हैं। मैं कुछ भी सर्च करता हूं, जैसे कि मान लीजिए मैंने सर्च किया डीबी डॉट कलेक्शन का नाम dot find name Job Johnson search किया मैंने, तो क्या होगा? तो मैं आपको बता दूं, कलेक्शन स्कैन होगा। जिस तरह वो उस डॉक्यूमेंट को फाइंड करेगा उस प्रक्रिया को बोलेंगे कलेक्शन स्कैन या फिर कॉल स्कैन। इसका मतलब क्या है, एक एक करके वो फाइंड करेगा डॉक्यूमेंट। जैसे कि हम data structure में बचपन में पढ़ते थे लीनियर सर्च, ठीक है। तो विदाउट indexing, indexing क्या है बताऊंगा अभी, लेकिन अगर कुछ नहीं है, बेसिक सर्च का ऑपरेशन चल रहा है, तो हम करेंगे कलेक्शन स्कैन, यानी कि एक एक करके डॉक्यूमेंट्स को ढूंढा जाएगा। लेकिन अगर indexing कर देते हैं, indexing क्या होता है बताऊंगा, लेकिन अगर indexing कर देते हैं तो होगा इंडेक्स स्कैन, वो फास्ट होता है, ठीक है। अब ये indexing होता क्या है, बचपन में हम पढ़ते थे एक एरे, उसमें लीनियर सर्च करो तो कैसे करते थे, एक लूप लगाते थे, ठीक है, और एक एक करके देखते थे कि भाई हमारा एलिमेंट एरे के अंदर है या नहीं है। लेकिन अगर मैं आपसे बोलता हूं बाइनरी सर्च करो इस एरे में, तो सबसे पहले क्या करेंगे आप, सबसे पहले आप उस एरे को सॉर्ट करेंगे, ठीक है। आप मुझसे बोलेंगे क्या एरे सॉर्टेड है, अगर नहीं है तो मैं बाइनरी सर्च नहीं लगा सकता ना। अच्छा हाँ, अगर मेरे पास सॉर्टेड एरे है तो मैं बाइनरी सर्च लगा पाऊंगा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। अच्छा अब देखिएगा, इस एग्जाम्पल में देखिएगा, मान लेते हैं मैं नेम पे सर्च कर रहा हूं, नाम सर्च कर रहा हूं बंदे का, तो होगा क्या, अगर मैं इसको इंडेक्स बना दूंगा ना, किसको, इस फील्ड को, इस कलेक्शन की फील्ड को इंडेक्स बना दूंगा, तो एक सेपरेट data structure हो जाएगा मेरे पास, एक अलग सेपरेट data structure आ जाएगा जिसमें ये नाम जो होंगे ना वो सॉर्टेड स्टोर होंगे। समझ रहे हो? फिर से बोल रहा हूं, अगर मैं इस नाम की फील्ड पर indexing कर देता हूं इस कलेक्शन के अंदर, तो क्या होगा, एक सेपरेट अलग, इस कलेक्शन से अलग एक data structure होगा जिसके अंदर ये सारे के सारे नाम John Smith, Jane Doe, Bob Johnson, ये सारे के सारे क्या होंगे, सॉर्टेड मैनर में स्टोर हो जाएंगे। फिर अगर मैं इस नाम पे कोई क्वेरी लगाता हूं किसी बंदे को ढूंढने के लिए, तो यहां पर सर्च नहीं करेगा वो, कॉल स्कैन नहीं होगा, कलेक्शन स्कैन नहीं होगा, फिर होगा इंडेक्स स्कैन। फिर वो ढूंढने जाएगा उस सेपरेट data structure के अंदर, उसमें लगेगी बाइनरी सर्च, ठीक है, क्योंकि सॉर्टेड है। अब बाइनरी सर्च लगेगी तो फटाफट से वो फाइंड कर लेगा उस बंदे का नाम। अब मान लेते हैं जेन डो मैंने सर्च किया, बाइनरी सर्च लग गई, जेन डो उसको मिल गया, तो क्या होगा, उस सेपरेट data structure के अंदर इसका नाम तो सेव होगा ही होगा, इस पूरे डॉक्यूमेंट की मेमोरी लोकेशन भी स्टोर होगी, सही है। इस पूरे डॉक्यूमेंट के लिए एक पॉइंटर होगा, वो भी स्टोर होगा उस data structure में, ताकि जैसे ही उसको वो डॉक्यूमेंट मिलता है, जेन डो नाम का, तो उसको पॉइंटर भी साइड में रखा हुआ मिल जाएगा उसी के साइड में, और वो पॉइंटर डायरेक्टली यहाँ पॉइंट कर देगा, तभी तो फायदा होगा ना, डायरेक्टली यहाँ पॉइंट कर देगा और हम पूरा का पूरा डॉक्यूमेंट देख पाएंगे अपनी आंखों से। तो ये है indexing की कहानी, इंडेक्स स्कैन की कहानी। बोल रहा है भाई indexes are stored in B tree data structure, it stores index keys pointers to the document in the collection. अभी जैसे मैंने आपको बताया पॉइंटर्स में आता है, इंडेक्स कीज क्या होती हैं वो भी समझाऊंगा। बोल रहा है भाई when a query is executed MongoDB can use the index to quickly locate the documents that match the query by searching through B tree. अभी जैसे मैंने आपको बताया बी का मतलब क्या है, बैलेंस्ड ट्री, हमेशा बैलेंस रहेगा, उसकी जो हाइट रहेगी वो हमेशा इस तरह से रहेगी कि कम से कम ट्रेवर्सल करने पड़े अपने को। द ट्रेड ऑफ बोल रहा है भाई indexing तो कर देते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। मैंने आपको एक कलेक्शन दिया, उसमें है दस फील्ड, आपने क्या किया, आपने भाई तेज दिमाग लगाया अपना और आपने सभी में indexing लगा दी, हर फील्ड की indexing कर दी। आपने बोला कि हाँ भाई अब बहुत बढ़िया हो गया है मेरा कलेक्शन, अब सारे मैं डॉक्यूमेंट फटाफट फाइंड कर सकता हूँ। लेकिन इसमें दिक्कत क्या है, इसमें दिक्कत है स्टोरेज। अब देखिए मैंने बताया था जो बी ट्री है वो अलग सेपरेटली स्टोर होता है, तो ऑब्वियसली जितने ज्यादा आप इंडेक्स क्रिएट करेंगे उतना ही ज्यादा स्पेस यूज होगा, ठीक है। दूसरा क्या है, राइट performance. राइट performance का मतलब क्या है, जैसे ही आपने एक नया डॉक्यूमेंट ऐड किया अपने कलेक्शन में तो देखेगा कोई भी इंडेक्स, अगर कोई इंडेक्स बना रखा है आपने तो उसकी एंट्री उस इंडेक्स में भी जाएगी, और फिर ये जो नई एंट्री है और ये क्या है बी ट्री है, इसमें जाकर वो बैलेंसिंग होगी उसकी, ठीक है, फिर से सॉर्ट किया जाएगा पूरा का पूरा ट्री, तो उसमें टाइम लगेगा भाई, ठीक है। तो कहने का मतलब क्या है कि अगर रीड इंटेंसिव टास्क है अपना तो हाँ हम कर सकते हैं indexing, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, लेकिन राइट ऑपरेशंस बहुत ज्यादा हो रहे हैं तो भाई दिक्कत आ सकती है indexing में, समझ रहे हो बात को। रीड क्वेरीज बहुत सारी हैं एक कलेक्शन में, कोई दिक्कत नहीं indexing लगाओ, लेकिन अगर कोई टेबल है उसमें राइट ऑपरेशंस बहुत ज्यादा हो रहे हैं तो बहुत स्लो कर देगा अपना, ठीक है, समझ रहे हो बात को। क्यों? क्योंकि अब कलेक्शन के अंदर तो जानी ही है वो डॉक्यूमेंट की एंट्री, बट क्योंकि हमने indexing भी कर रखी है on some of the fields of that collection, तो अपने बी ट्रीज में भी जाएगी एंट्री, तो वो स्लो होगा अपना काम। There are several types of indexes, ठीक है। पहला है सिंगल फील्ड इंडेक्स, दूसरा है कंपाउंड इंडेक्स, तीसरा है टेक्स्ट इंडेक्स। समझेंगे, आपकी आंखों के सामने एक सुंदर क्वेरी लिखी हुई है, डीबी डॉट कलेक्शन का नाम डॉट फाइंड फील्ड उसकी वैल्यू और एक्सप्लेन। ये नई चीज देखने को मिल रही है भाई, ये एक्सप्लेन क्या है देख रहे हो, ये समझ में आता है। हाँ भाई डीबी का नाम, कलेक्शन का नाम, फाइंड हाँ भाई मेथड है, ये क्या है एक जेसन है, कॉलम का नाम, ठीक है, या फिर फील्ड का नाम, उसकी वैल्यू जो सर्च करनी है, ये क्या है ना एक्सप्लेन। एक्सप्लेन का मतलब है कि कोई क्वेरी, क्वेरी यानी कि देखो लिख रहा है ओनली ऑन क्वेरीज, कुछ ढूंढना है उन क्वेरीज पर ही लगा सकते हैं, पहले मतलब ये है। अच्छा दूसरा करता क्या है, फाइंड काम कैसे कर रहा है, कैसे ढूंढने जा रहा है, समझ रहे हो। कोई कलेक्शन है उसमें करोड़ डॉक्यूमेंट्स हैं, वो कैसे ढूंढ रहा है mongodb, काम कैसे कर रहा है फाइंड, वो हमें दिखा देगा कंसोल पे एक्सप्लेन अगर हम लिखेंगे। मोंगो शेल ओपन कर ली है मैंने, ठीक है। डीबी डॉट टीचर्स कलेक्शन के अंदर मैं डॉक्यूमेंट्स देख रहा हूँ। इस समय बहुत सारे टीचर्स हैं मेरे सामने, मैं उनको देख रहा हूँ, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। कोई भी सैंपल डॉक्यूमेंट उठा लीजिए, ठीक है, बना लीजिए खुद ही, नहीं तो मैं इसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप मोंगो इंपोर्ट कमांड चला के ये इंपोर्ट कर लेना, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। एक कमांड चलाता हूं मैं db dot teachers dot find, वो टीचर्स लाइए जिनकी उम्र जो है लेस देन इक्वल टू है, मान लेते हैं थर्टी, ठीक है, आ गए भाई, कोई दिक्कत वाली बात नहीं, आ गए। मैं करता हूं एक्सप्लेन यहाँ पे, जैसे मैंने आपको बताया अभी क्वेरीज पर। अब देखिए क्वेरी पे क्या रिटर्न होता है, कर्सर रिटर्न होता है, ठीक है। अब कर्सर पे मैं एक्सप्लेन लगा रहा हूँ, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। एक्सप्लेन आ गया। अब ये एक्सप्लेन दिखा देता है कि उसने करा क्या है। देखो बोल रहा है, देखो यहाँ पे क्या किया है इसने, कलेक्शन स्कैन किया है, डायरेक्शन फॉरवर्ड, फिल्टर क्या था, ये था हमने जो दिया था, ठीक है, बता दिया इसने, हाँ भाई कलेक्शन स्कैन। अगर मैं इस एक्सप्लेन में एक आर्ग्यूमेंट दे देता हूं स्ट्रिंग में एग्जीक्यूशन स्टैट्स, तो दिखेगा, तो एक की आ जाएगी, एक की आ जाएगी एग्जीक्यूशन स्टैट्स की, उसमें देखेगा क्या लिखा लिखा हुआ है। नंबर रिटर्न बारह रिटर्न हुए हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। टोटल डॉक्यूमेंट्स एग्जामिन्ड छब्बीस डॉक्यूमेंट्स उसने ढूंढने तब जाके उसे बारह मिले, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। और हाँ ये तो हमें पता है कि हाँ कलेक्शन स्कैन था, ठीक है। अब एक काम करते हैं, एक कमांड चलाते हैं जो कि लिखी है मेरे सामने db dot teachers dot create index age one. इससे क्या होगा, इससे इंडेक्स क्रिएट हो जाएगा, ठीक है, एज फील्ड पर। वन का मतलब क्या है, वन का मतलब है असेंडिंग ऑर्डर में सॉर्ट होंगी एज फील्ड्स, ठीक है। मैंने स्टार्टिंग में बताया था कि भाई असेंडिंग होता है, सॉर्ट करते हैं क्योंकि हमें बाइनरी सर्च लगानी होती है basically. db dot teachers dot create index, ठीक है, और इसमें दिए जेसन, इसमें दिया नाम किसका, फील्ड का जो कि है एज, और उसके सामने लिख दिया वन, ठीक है। देख रहे हो क्या रिटर्न हुआ है, एज वन रिटर्न हुआ है। इसका मतलब क्या है बताता हूं, हमें देखना है कि हाँ भाई क्रिएट हो गया है, देख लेते हैं db dot teachers dot get indexes, हाँ भाई हो गया है, एज वन नाम का इंडेक्स क्रिएट हो गया है, ठीक है। mongodb ये फंक्शनैलिटी प्रोवाइड नहीं करता है कि हम अपनी आंखों से उसकी शक्ल देख लें, ठीक है, तो परेशान मत होइए, लेकिन हाँ क्रिएट हो गया है, जिसका नाम क्या है, एज वन नाम है, ठीक है। अच्छा अब देखिए यहाँ पे एक और पहले से ही क्रिएटेड था आईडी पर, यानी कि जब भी हम कोई कलेक्शन क्रिएट करते हैं तो आईडी जो होती है उस पर ऑटोमेटिकली indexing हो जाती है, ठीक है। तो एक छोटी सी और बात बता देता हूं, क्रिएट इंडेक्स कर लिया है हमने, हम ड्रॉप भी कर सकते हैं, ड्रॉप इंडेक्स करके, और इसमें क्या नाम देंगे, इसका नाम एज वन, ठीक है। डिलीट भी हो गया, देख लेते हैं गेट इंडेक्स करके, हाँ भाई डिलीट हो गया। फिर से क्रिएट करते हैं ना, फिर से क्रिएट करते हैं, क्रिएट हो गया। अब देखिए जब indexing नहीं थी तो टोटल डॉक्यूमेंट्स एग्जामिन्ड 26 थे और रिटर्न हुए थे 12, 12 ही रिटर्न होंगे, कोई दिक्कत नहीं है, 26 ध्यान में रखें, 26, ठीक है। क्वेरी क्या चलाई थी, क्वेरी ये चलाई थी, ठीक है। फिर से चलाते हैं सेम क्वेरी, ठीक है।
फिर से सेम क्वेरी चलाने जा रहे हैं, एंटर करते हैं। एज लाइए लेस देन इक्वल टू तीस। अब एज पे indexing होगी लेकिन, ठीक है ना? अच्छा ठीक है। अब देखते हैं एग्जीक्यूशन स्टेप्स, स्टैट्स, सॉरी। तो देखिएगा टोटल डॉक्यूमेंट्स एग्जामिन बारह और रिटर्न भी बारह। बहुत ही बेहतरीन भाई, देख रहे हो मतलब कितना फास्ट हो गया है। पहले छब्बीस में, पहले छब्बीस देखने पड़ रहे थे उसको जा जाके, ठीक है। अब देखो, अब उसने बारह ही देखे हैं और बारह रिटर्न हुए हैं, कितना फास्ट हो गया। अगर करोड़ होते तो सोचो कितना फास्ट हो जाता है, ठीक है भाई। तो हम क्रिएट कर सकते हैं इंडेक्स, ठीक है, उसी तरह से डिलीट कर सकते हैं। ड्रॉप इंडेक्स में या तो आप नाम दे दीजिए या फिर जैसे आपने क्रिएट किया था वो जेसन दे दीजिए। सिंपल सी बात है। यहाँ पे क्या लिखा था जब क्रिएट कर रहे थे, यही तो लिखा था एज वन, ठीक है, नाम फील्ड का और कैसे हम क्रिएट कर रहे हैं, असेंडिंग या फिर डिसेंडिंग, सेम चीज आप ड्रॉप में दे दीजिए या फिर आप क्या कर दीजिए डायरेक्ट नाम दे दीजिए इंडेक्स का। नाम कैसे देते हैं इंडेक्स का, यहाँ पे लिखा होता है गेट इंडेक्स में, ठीक है भाई। तो क्रिएट इंडेक्स अगर माइनस वन के साथ है इसका मतलब क्या है डिसेंडिंग में, अगर वन के साथ है तो असेंडिंग में, ठीक है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। गेट इंडेक्सेस से सारे इंडेक्स पता चल जाएंगे, उनका नाम पता चल जाएगा। When not to use indexing in MongoDB, collection छोटा है, कोई जरूरत ही नहीं है indexing की, समझ रहे हो। कलेक्शन इज फ्रीक्वेंटली अपडेटेड, यानी कि राइट ऑपरेशंस बहुत ज्यादा है, बताया था क्यों। क्वेरीज आर कॉम्प्लेक्स, अगर मल्टीपल फील्ड्स में क्वेरीज आ रही हैं तो भी मत यूज कीजिए। मल्टीपल फील्ड्स हैं तो मल्टीपल इंडेक्सेस बनाएंगे, मल्टीपल इंडेक्सेस बनाएंगे, स्टोरेज ज्यादा होगी। When collection is large make less index, हाँ अगर कलेक्शन बहुत ज्यादा बड़ा है ना तो कम से कम इंडेक्स बनाइए, ये नहीं कि हर फील्ड पे लगा दिया। जितने ज्यादा डॉक्यूमेंट्स उतने ज्यादा स्पेस यूज होगा इन indexing. अब दूसरा, अभी हमने पढ़ा सिंगल फील्ड इंडेक्स, अब हम पढ़ेंगे कंपाउंड इंडेक्स। कंपाउंड इंडेक्स देखेगा db dot teachers dot create index. अब मैंने एज वन कर दिया है, जेंडर भी वन कर दिया, यानी कि एज और जेंडर दे दिए हैं, दोनों के कॉम्बिनेशन से indexing कीजिए। वन का मतलब ऑब्वियसली क्या है भाई, असेंडिंग में करिएगा। ऑर्डर मैटर्स, ठीक है, जिस ऑर्डर में दे रहे हो वो मैटर करता है, पहले एज दे रहे हो या फिर जेंडर दे रहे हो। अब देखिएगा, ध्यान से सुनिएगा मेरी बात, एज वन जेंडर वन करके आपने indexing बना दी है। इसका मतलब क्या है, सबसे पहले सॉर्ट होंगे by age then by gender. इसका मतलब क्या है, अगर कोई दो बंदे हैं, उनकी उम्र तीस साल है, समझ रहे हो, पहले तो क्या होगा तीस साल वाले आएंगे पहले, फिर इकतीस, फिर बत्तीस, क्योंकि सबसे पहले सॉर्ट होगी बाय एज, ठीक है। अब उन तीस उम्र वाले बंदे को उठाइएगा, मान लीजिए दो बंदे हैं ऐसे, अब उनकी सॉर्टिंग कैसे होगी, बाय जेंडर। जेंडर में एफ पहले आता है, ठीक है, फीमेल और मेल, अच्छा तो पहले फीमेल आएगा देन मेल आएगा, ठीक है, ठीक है। तो तीस साल वाली उम्र के दो डॉक्यूमेंट्स थे, पहले फीमेल वाला आएगा देन मेल वाला आएगा। इसका मतलब है ऑर्डर मैटर्स का, समझ रहे हो बात को। अगर जेंडर वन लिखते देन एज वन लिखते तो पहले क्या होता, पहले सारे फीमेल आ जाते देन मेल आते। अब उन फीमेल्स में सॉर्टिंग होती by age individually and then उन बाद में फिर मेल की सॉर्टिंग होती इंडिविजुअली एज में। अब देखिए तीन केसेस हैं, तीन क्वेरीज हैं। पहली क्वेरी देखेगा db dot teachers dot find age greater than equal to सत्ताईस, ठीक है, जेंडर मेल। अब देखिएगा मैंने कंपाउंड indexing तो कर दी है दोनों में, एज और जेंडर में, ठीक है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। अच्छा मैं कह रहा हूँ एज वो वाले बंदे उठा के लिए जिनकी एज 27 से ज्यादा या फिर इक्वल है और जेंडर क्या है, मेल है, ठीक है। तो क्या होगा, तो मैं आपको बता दूं यहाँ पर इंडेक्स स्कैन होगा, ठीक है, क्योंकि हमने जो की बनाई है वो क्या बनाई है, age one gender one, search भी कर रहे हैं एज और जेंडर को ही सर्च। फिर दूसरी query age greater than equal to 27, सिर्फ एज है अब, ठीक है, हमने इस समय सिर्फ एज को सर्च किया है। सबसे पहले क्या करते हैं, गेट indexing करते हैं, इंडेक्स कितने हैं, एज वन को डिलीट करते हैं, db dot drop index teachers dot drop index, ठीक है, डिलीट कर दीजिए, हो गया डिलीट। अब क्रिएट करते हैं age one gender one, create हो गया है, ठीक है। अब फाइंड करते हैं वो टीचर्स जिनकी एज, कुछ भी लिख लीजिए, ग्रेटर देन लिख लीजिए, चलिए ग्रेटर देन इक्वल टू सत्ताईस एंड जेंडर मान लीजिए मेल सर्च कर रहा हूँ मैं, बहुत बढ़िया स्पेलिंग है जेंडर की, ठीक है। अब देखिए सर्च करता हूँ मैं, एग्जीक्यूशन स्टैट्स के साथ एक्सप्लेन कर रहा हूँ मैं, एंटर किया मैंने, यहाँ पे देखिएगा इंडेक्स का नाम सिंपल है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, इंडेक्स स्कैन हुआ है, समझ रहे बात को, दोनों के कॉम्बिनेशन से हुआ है, ठीक है। अब मैं सर्च कर रहा हूं, देखेगा सिर्फ एज पे, सिर्फ एज पे सर्च किया मैंने, अब भी एक्सप्लेन कर रहा हूं, ठीक है, देखना चाह रहा हूं कि इंडेक्स स्कैन होता है या फिर कलेक्शन स्कैन होता है। इंडेक्स स्कैन, अब भी इंडेक्स स्कैन है, अच्छा, यानी कि देखिए अगर मैं एज जेंडर के कॉम्बिनेशन को सर्च करता हूं तब भी इंडेक्स स्कैन हो रहा है, एज को सर्च कर रहा हूं तब भी इंडेक्स स्कैन होता है। समझ में आता है क्यों? क्योंकि सॉर्टेड जो है वो एज पे ही तो सॉर्टेड है, ठीक है। तीसरा केस, अब मैं सिर्फ जेंडर से सर्च कर रहा हूं, एंटर करते हैं, अब देखिएगा क्या होता है। अब कलेक्शन स्कैन है, समझ रहे हो बात को, अब कलेक्शन स्कैन है। अब देखे ध्यान से सुनिएगा फिर से, ये क्या है, indexing हमने कर रखी है एज और जेंडर के कॉम्बिनेशन से। अगर एज सर्च करता हूं तो भी क्या है, इंडेक्स स्कैन है, क्यों? क्योंकि स्टार्टिंग में तो एज से ही सॉर्टेड है, एज और जेंडर से करता हूं तो भी indexing है, ठीक, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन अगर सिर्फ जेंडर से करता हूं तो इंडेक्स स्कैन नहीं होगा, क्यों? क्योंकि भाई जेंडर से सॉर्टेड नहीं है ना, एक एज के कोरस्पॉन्डिंग तो है जेंडर से सॉर्टेड, लेकिन अगर सिर्फ मैं जेंडर ही सर्च कर रहा हूं, एज का कुछ पता नहीं है, तो, तो वो तो रेंडमली सॉर्टेड रहेंगे ना, समझ रहे हो बात को। ऐसे रहेंगे चार फीमेल, चार मेल, पांच मेल, पांच मेल, छह फीमेल, छह फीमेल, समझ रहे हो? तो एज सॉर्टेड है। अगर मैं सिर्फ जेंडर को देखूं इस समय, वो सॉर्टेड थोड़ी होंगे, इतनी सी बात। अच्छा, तो कंपाउंड इंडेक्स हो गया। अब लिखा है यहाँ पे indexing also help in sorting. अब मान लीजिए आपने यहाँ पर एज पर लगा रखे सिर्फ indexing, ठीक है, और आप क्या करते हो, आप एक कमांड चलाते हो db dot find, db dot collection dot find dot sort age पे, ठीक है। तो होगा क्या, क्योंकि आपने indexing एज पे लगा रखी है तो और, और जो एज है indexing की वजह से अलग data structure में सॉर्टेड में स्टोर है, तो जो वहां पे जो स्टोर्ड है सॉर्टेड मैनर में वो उसी का यूज कर लेगा, ना कि दोबारा से करेगा। समझ रहे हो आपको? ये बहुत ही हेल्पफुल होता है क्योंकि आपको दोबारा से प्रोसेस नहीं करने पड़ेंगे सारे डॉक्यूमेंट्स। आप यहाँ पे बी ट्री जो पड़ा है उसी को उठा के पटक देंगे कि लो भाई हमारा पहले से सॉर्टेड पड़ा है। जब आप किसी इंडेक्स को क्रिएट कर रहे हैं तो आप एक और आर्ग्यूमेंट दे सकते हैं यहाँ पे यूनिक ट्रू, ठीक है। इसका मतलब क्या है, नाम से आप इंडेक्स बनाइए असेंडिंग ऑर्डर में और यूनिक ट्रू क्या मतलब क्या है कि कोई भी दो ऐसे बंदे नहीं हो सकते हैं जिनका नाम सेम हो, ठीक है। ये कंस्ट्रेंट लगा दिया है अपन ने। अब एक और कंसेप्ट है पार्शियल फिल्टर्स। नाम ही थोड़ा अजीब सा लग रहा है, बहुत सिंपल है। मान लेते हैं मेरे पास बहुत सारे टीचर्स, ठीक है, टीचर ही तो मेरे पास, ठीक है, और छोटे भी हैं बड़े भी हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। मेरे पास क्या है, ये एप्लीकेशंस है कि भाई मेरे को टीचर बनना है। कोई दस साल का भी आ गया कि मैं ही पढ़ाऊंगा, कोई पंद्रह साल का भी आ गया, बहुत सारे आ गए। लेकिन मेरे को जो ऑपरेशंस हैं वो सिर्फ बाईस से ज्यादा वाले, बाईस उम्र से ज्यादा वाले बंदों पे ही करना है, ठीक है। अच्छा, अब देखिए अगर मैं indexing करता हूं एज फील्ड पे, तो जो छोटे हैं बाईस से छोटे वे भी आ जाएंगे बिना मतलब के, ठीक है ना, वो भी बी ट्री में स्टोर हो जाएंगे, बेकार में स्पेस खा रहे हैं और मुझे क्वेरी उन पे करनी नहीं है क्योंकि छोटे हैं वो। तो मैं करूंगा, मैं बाईस से ज्यादा वाले कैंडिडेट जो हैं उन्हीं को indexing में डालूंगा, ठीक है। मैंने लिख दिया है यहाँ पे db dot teachers dot create index age पर indexing कर दीजिए असेंडिंग ऑर्डर में। यहाँ पे दूसरा आर्ग्यूमेंट दे दीजिए। दूसरा आर्ग्यूमेंट पहले क्या था जैसे अभी बताया था, यहाँ पे क्या यूनिक ट्रू था, उसी की तरह दूसरा आर्ग्यूमेंट यहाँ पे क्या है, पार्शियल फिल्टर एक्सप्रेशन, उसकी वैल्यू एक जेसन दे दी है एज ग्रेटर देन बाईस। तो जब इंडेक्स जो क्रिएट होगा वो सिर्फ क्या होगा, इन वाले बंदों पे होगा जिनकी उम्र बाईस से ज्यादा है, ठीक है। तो अगर मैं ये क्वेरी चलाता हूं अब एज ग्रेटर देन पच्चीस, इसका मतलब क्या है, अब इंडेक्स स्कैन होगा। लेकिन अगर मैं अब बाईस से कम वाले बंदों पे कोई क्वेरी चलाता हूं तो कलेक्शन स्कैन होना है भाई। उसी तरह से पार्शियल फिल्टर एक्सप्रेशन में मैं लिख सकता हूं जेंडर एग्जिस्ट ट्रू, नेम पर इंडेक्स करिए, ठीक है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं, लेकिन उन डॉक्यूमेंट को उठाइए और indexing में पटकिए, बी ट्री में पटकिए जिनका जेंडर एग्जिस्ट करता है, ये भी कर सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। अब टीटीएल की बात कर लेते हैं। अगर आप एक ऐसा इंडेक्स क्रिएट करते हैं जहां पर आप देंगे एक्सपायर आफ्टर सेकंड्स, ठीक है, और यहाँ पे कुछ सेकंड्स दे देंगे, तो इतने सेकंड्स के बाद वो इंडेक्स ऑटोमेटिकली डिलीट हो जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने क्या किया, db dot collection dot create index, जिस फील्ड पर करना है वो, एंड then एक ऑप्शन दे दिया, ठीक है, एक्सपायर आफ्टर सेकंड्स, ठीक है। एक्सपायर्स जो फील्ड होगी वो डेट ही होगी, और ध्यान से, ठीक है ना, लिखा हुआ है मैंने this works on date fields and on single field index. अब आता है what is a covered query. Covered query एक क्वेरी है in which all the fields in the query are part of an index, all the fields return in the query are in the same index. अब देखिए ये क्वेरी है, ठीक है, मान लेते हैं मैंने नाम पर indexing कर रखी है, ठीक है। अब ध्यान से सुनिएगा, मैं indexing कर रखी है मैंने नाम पर, और मैं फाइंड भी कर रहा हूं नाम, ठीक है, और यहाँ पे मैंने फाइंड का दूसरा आर्ग्यूमेंट दे रखा है कि भाई कौन कौन सी फील्ड लानी है, प्रोजेक्शन हमने पढ़ रखा है, जैसे हम करते हैं ना select age from this table, select star ना करके select age from this table कर देते हैं। उसी तरह से यहाँ पे लिखा हुआ है मैंने कि भाई आईडी भी नहीं लानी है, सिर्फ नेम लाना है। अगर मैं सिर्फ नेम वन लिखता ना तो आईडी ऑटोमेटिकली आ जाती, तो मैंने यहाँ पे आईडी जीरो कर दिया है। इसका मतलब क्या है कि आईडी भी नहीं चाहिए भाई, जो आप मेरे को बाय डिफॉल्ट ला रहे हो मेरे को वो भी नहीं चाहिए, मेरे को सिर्फ नाम चाहिए, ठीक है। अगर मैं सिर्फ नाम वन लिखूंगा तो आईडी ऑटोमेटिकली आ जाएगी, क्योंकि आईडी का प्रोजेक्शन वन होता है बाय डिफॉल्ट, ठीक है। तो मैंने इसलिए यहाँ पे जीरो लिखा। इसका मतलब क्या है कि सिर्फ नाम लाइए। अब देखिएगा indexing कर रखी है नाम पर, सर्च भी क्वेरी कर रहे हैं नाम पर और रिटर्न भी नाम ही कर रहे हैं। इसका मतलब क्या है, और कुछ देख ही नहीं रहे हैं हम, कलेक्शन की और शक्ल देख ही नहीं रहे हैं, एज क्या है उसकी, क्या कुछ नहीं देख रहे हैं, सही है। एज क्या है, जेंडर क्या है, कुछ नहीं देख रहे हैं, सिर्फ नाम देख रहे हैं, सिर्फ नाम। इसका मतलब क्या है कि ये कलेक्शन में ढूंढने जाएगा ही नहीं, ये बी ट्री में जाएगा और वहीं से अपना आंसर ले आएगा। ये होती है कवर्ड क्वेरी, बहुत फास्ट होती है और ये यानी कि एक्चुअल डॉक्यूमेंट में जाएगा ही नहीं है, ठीक है, क्योंकि हमने indexing कर रखी है, जिस पे क्वेरी कर रहे हैं वो भी और जो रिटर्न कर रहे हैं वो भी। सही बात है, करके देख लेते हैं एक बार। गेट इंडेक्स किया तो ये आ रहे हैं, ठीक है। एक काम करते हैं db dot collection dot drop कर देते हैं इसको, ठीक है, डिलीट कर देते हैं, फिर से क्रिएट करते हैं, क्रिएट इंडेक्स सिर्फ एज से ना, या फिर एक काम करते हैं सिर्फ नाम से, जैसे एग्जांपल में लिखा था, ठीक है। क्रिएट हो गया। अब फाइंड करते हैं, फाइंड क्या कर रहे हैं, किसी एक बंदे को उठा लेते हैं, माइक को उठा लेते हैं, फाइंड नाम क्या है बंदे का, माइक है, ठीक है। फाइंड का दूसरा आर्ग्यूमेंट में डालेंगे क्या क्या चाहिए हमको, सिर्फ नाम ही चाहिए, नेम वन। अगर मैं नेम वन करूंगा ना देखो तो देखो आईडी भी आ गई है इसकी, वो चाहिए नहीं अपने को, तो यहाँ पे आईडी जीरो कर देते हैं, ठीक है। देखो सिर्फ नाम आया। अब देखेगा, अब मैं करता हूँ यहाँ पे एक्सप्लेन एग्जीक्यूशन स्टैट्स, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो इंडेक्स स्कैन है और यहाँ पे लिखा हुआ है प्रोजेक्शन कवर्ड। लेकिन अगर मैं यहाँ पे आईडी को जीरो नहीं करता हूँ मान लो, या फिर या फिर एक काम करते हैं, कुछ भी नहीं करते, सिर्फ फाइंड करते हैं माइक को। अब देखते हैं क्या लिखा हुआ है, फेच लिखा हुआ है यहाँ पे स्टेज, ठीक है। पहले क्या लिखा था, पहले लिखा था प्रोजेक्शन कवर्ड, ठीक है। तो पहले क्या हो रही थी, कवर्ड क्वेरी हो रही थी, ठीक है। अब बात करते हैं, एक टर्म है विनिंग प्लान। बोल रहा है in case of multiple indexes for the same query. बोल रहा है देखो आपने अगर दो इंडेक्स बना रखे हैं, नेम वन और name one age one, create कर देते हैं, ठीक है। अभी देख लेते हैं कौन कौन से हैं हमारे इंडेक्सेस। अभी है हमारे, हाँ सिर्फ नेम वन है, तो क्रिएट कर देते हैं एक और। अब ठीक है, अब दो हो गए हैं। तो बोल रहा है in case of multiple indexes for the same query, ठीक है, देखते हैं क्या मतलब है। जैसे कि db dot teachers dot find Mark, वो बंदा उठा के लाइए जिसका नाम मार्क है। आ गया मार्क मेरी आंखों के सामने, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। लेकिन अब देखिएगा वो इस इंडेक्स का इस्तेमाल भी कर सकता है, वो इस इंडेक्स का इस्तेमाल भी कर सकता है। समझ रहे हो बात को? उसने कौन सा इंडेक्स किया यूज, बताइए, बता देता हूं मैं। In case of multiple indexes, MongoDB checks the performance of index on a sample of documents once the queries are run and set it as winning plan. बोल रहा है अगर किसी क्वेरी के कॉरेस्पॉन्डिंग मल्टीपल इंडेक्सेस होते हैं तो mongodb क्या करता है, मेरे सामने दो इंडेक्स है, एक ये है एक ये है, ठीक है। mongodb कलेक्शन से कुछ डॉक्यूमेंट्स उठाएगा, कुछ, सारे नहीं, कुछ उठाएगा, ठीक है, और दोनों की performance टेस्टिंग करेगा, कौन सा बढ़िया है, ठीक है। ये क्वेरी से पहले करता है, जैसे आपने क्वेरी लिखी उससे पहले, जस्ट पहले, जैसे आपने एंटर किया उससे जस्ट पहले, ठीक है ना, ठीक है। मान लीजिए ये जीत गया, ये इंडेक्स जीत गया, अब ये इंडेक्स होगा winning plan. आप सोच रहे होंगे भाई हर क्वेरी से पहले करता है, नहीं, ये विन हो गया, ये विनिंग प्लान है अपना एक इंडेक्स, तो उसको कैश में स्टोर कर लेता है वो थोड़ी देर के लिए। Then for the second query of similar type it doesn't race them again, दोबारा रेस नहीं लगाएगा उनकी, दोबारा performance टेस्टिंग नहीं करेगा। It store that winning plan in cache. Cache is reset after thousand writes. अगर उस डॉक्यूमेंट में हजार राइट्स हो जाते हैं तो दोबारा से रीसेट किया जाता है कैश को, दोबारा से रेस हो गया, नई क्वेरी जब आएगी। आपने इंडेक्स को रीसेट कर दिया है तब भी कैश डिलीट हो जाता है, मोंगो सर्वर रीस्टार्ट होता है तब भी कैश रीसेट हो जाता है। अदर इंडेक्स अगर मैनिपुलेट होते हैं तो भी क्या होता है, कैश रीसेट हो जाता है। आप खेल रहे हो किसी दूसरे इंडेक्स के साथ, तब भी क्रिएट डिलीट कर रहे हो, ये सब कर रहे हो। अब मैंने आपको बताया था जैसे हम क्या करते थे बचपन में, db dot collection dot find explain all plans execution. Explain method क्या करेगा, अब सारे प्लान रिटर्न करेगा, क्योंकि अब देखेगा नेम माइक है, ठीक है, और वो इसमें भी आ सकता है, वो इसमें भी आ सकता है, अ, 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 नहीं नहीं इसमें तो नहीं आएगा भाई, ये तो एज वन जेंडर वन है ना। एक और क्रिएट करते हैं इंडेक्स, एज वन जेंडर वन नहीं, नेम वन जेंडर वन, ठीक है। अब देखिएगा नेम इसमें भी आ रहा है, नेम इसमें भी आ रहा है, सही बात है। अब हम क्वेरी चलाते हैं अपनी नेम माइक और एक्सप्लेन करते हैं ऑल प्लान्स एग्जीक्यूशन। यहाँ पे आ गया है रिजेक्टेड प्लान कौन सा है, ये वाला रिजेक्टेड प्लान है। समझ रहे हो बात को? इसने टेस्ट किया होगा कुछ कलेक्शन के डॉक्यूमेंट्स के साथ, रेस लगाई होगी और ये वाला हार गया भाई, ठीक है। जीता कौन सा है, ये वाला विनिंग प्लान, ठीक है। तो ये होता है winning plan and rejected plan. अब देखते हैं हम मल्टी की इंडेक्स क्या होता है। हमने देख लिया है सिंगल फील्ड इंडेक्स, हमने देख लिया है कंपाउंड इंडेक्स। अब देखते हैं मल्टी की इंडेक्स का मतलब क्या है। शो कलेक्शंस करते हैं, हमारे पास तीन कलेक्शंस हैं। डीबी डॉट स्टूडेंट्स की शक्ल देखते हैं, फाइंड वन करते हैं। अच्छा, फाइंड वन किया मैंने, स्टूडेंट्स की शक्ल ऐसी, नेम लिखा हुआ है, हॉबीज लिखी हुई है, आइडेंटिटी ये सब लिखा हुआ है, ठीक, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। हम क्या पढ़ने जा रहे हैं, हम पढ़ने जा रहे हैं मल्टी की इंडेक्स। लिखा हुआ है a multi key index is an index that can be created on an array field, ठीक है। अभी तक हमने जो भी इंडेक्स किए थे वो नॉन एरे फील्ड पर कर रहे थे। मल्टी की इंडेक्स का मतलब क्या है कि वो इंडेक्स जो कि एरे फील्ड पर लगाया जा सकता है। अब जैसे कि हॉबीज एक फील्ड है, जैसे कि वॉक और क्रिकेट, हम हॉबीज पे indexing कर सकते हैं, ठीक है। मैंने लिखा db dot create index, db dot students dot create index, ठीक है। यहाँ पे दिया हॉबीज वन, ठीक है। गेट इंडेक्स किया तो हाँ दिख रहा है मेरे को कि एक हॉबीज वन करके इंडेक्स बन गया है, ठीक है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, इसको इग्नोर करिए। लिखा हुआ है MongoDB will create a separate index entry for each value in each array so it can quickly look up documents that match a specific value. कहने का मतलब है MongoDB एरे की हर एक वैल्यू के लिए एक नया इंडेक्स क्रिएट करता है, ठीक है। मान लेते हैं मैंने मान लिया फाइंड किया, मैंने फाइंड किया, ठीक है, और मेरे को सब चाहिए एलिमेंट्स, लेकिन मेरे को सिर्फ क्या चाहिए, हॉबीज चाहिए। प्रोजेक्शन इस्तेमाल कर रहा हूँ, हॉबीज वन, आईडी भी नहीं चाहिए तो आईडी जीरो, ठीक है। तो देख रहे हो यहाँ पे इस समय हॉबीज आ गई हैं। तो क्या होगा, अगर मैं हॉबीज पर इंडेक्स क्रिएट करता हूं तो इन सभी अलग-अलग, जैसे वॉक के लिए अलग इंडेक्स क्रिएट होगा, वॉकिंग के लिए एक अलग इंडेक्स क्रिएट होगा, रीडिंग, क्रिकेट, ठीक है, कुकिंग, गेमिंग, एनिमे, इन सभी के लिए एक अलग इंडेक्स क्रिएट होगा, ठीक है। तो अगर मैं अब फाइंड करता हूं हॉबीज को और यहाँ पे सर्च करता हूं वॉक और एक्सप्लेन भी कर देते हैं, एक्सप्लेन, तो आ जाएंगे, ठीक है, एलिमेंट्स आ जाएंगे मेरे, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। और यहाँ पे क्या देख रहा हूं मैं, इंडेक्स स्कैन हुआ है, ठीक है। डॉट काउंट देख लेते हैं कितने हैं, तीन आएंगे। शक्ल भी देख लेते हैं, राम आया है, हॉबीज में वॉक है, घनश्याम हॉबीज में वॉक एंड सीता हॉबीज में वॉक, ठीक है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। ऐसा इसलिए हुआ है क्योंकि हमने एक इंडेक्स बना दिया था हॉबीज एरे पर। तो ध्यान रखने वाली बात यह है कि अगर हॉबीज यानी कि एरे पर हम indexing करते हैं, मल्टी की इंडेक्स यूज कर रहे हैं, तो ध्यान दीजिएगा स्पेस बहुत ज्यादा जाने वाला है। हमने मल्टी की इंडेक्स भी देख लिया है, अब देखते हैं टेक्स्ट इंडेक्स। टेक्स्ट इंडेक्स क्या है? मैंने किया find one, D B dot students dot find one, ठीक है। अच्छा, मैं सर्च करना चाहता हूं कि किस किस बंदे के बायो के अंदर यूट्यूब है, ठीक है। मैंने अभी प्रोजेक्शन यूज किया है, सभी के बायो देख रहा हूं मैं, ठीक है। सीता है, श्याम है, इनके में यूट्यूबर है, ठीक है। लेकिन पूरा टेक्स्ट देखिएगा क्या लिखा हुआ है, I am a YouTuber, इसके में क्या है, I am a YouTuber and actor, ठीक है। यानी कि पूरा का पूरा टेक्स्ट है। अभी तक ऐसा कुछ हमने सीखा नहीं है कि मैं लिखूं यूट्यूब और सीता और श्याम आ जाए, ऐसा कुछ नहीं। मेरे को क्या करना पड़ेगा, मेरे को लिखना पड़ेगा db dot student dot find और फिर लिखना पड़ेगा क्या, बायो, और पूरी की पूरी स्ट्रिंग देनी पड़ेगी I am a YouTuber. फिर आएंगी हमारी सीता जी, और सिर्फ सीता ही आई है, श्याम के लिए हमें और कंडीशन लगानी पड़ेगी, या तो I am a YouTuber हो या फिर I am a YouTuber and actor हो, ऐसे करके पूरी की पूरी स्ट्रिंग देनी पड़ रही है। ऐसा क्या हो सकता है कि मैं सिर्फ यूट्यूब लिखूं और दोनों आ जाएं, या फिर मैं यूट्यूबर लिखूं और दोनों आ जाएं, ऐसा हो सकता है क्या? हाँ बिल्कुल हो सकता है। कैसे करेंगे? ये है भाई टेक्स्ट इंडेक्स, mongodb का कमाल है ये, ठीक है। टेक्स्ट इंडेक्स गूगल पे हम लिखते हैं, कुछ भी लिखा, पाइथन लैंग्वेज, ठीक है, इतने सारे रिजल्ट आ जाते हैं। तो वो क्या करता है, वो फुल टेक्स्ट सर्च इंजन है हमारा गूगल, ठीक है। तो यहाँ पर टेक्स्ट इंडेक्स का इस्तेमाल क्या कर रहे हैं हम, टेक्स्ट को फुल टेक्स्ट सर्च करने के लिए कर रहे हैं, ठीक है। तो मैं क्या लिखूंगा, यूट्यूब लिखूंगा और श्याम और सीता दोनों आ जाएंगे, ठीक है। अच्छा, टेक्स्ट इंडेक्स क्या होता है समझ में आ गया। अब ये क्या लिखा हुआ है, ये तीन चीज लिखी हुई है, सिंगल टेक्स्ट इंडेक्स पर कलेक्शन, यानी कि एक कलेक्शन में सिर्फ एक ही टेक्स्ट इंडेक्स हो सकता है, समझ रहे हो, ठीक है। अभी तक हमने सिंगल फील्ड इंडेक्स पढ़ा था, कितने भी बना लो, कंपाउंड भी कितने बना लो, ठीक है, मल्टी की इंडेक्स भी कितने बना लो जितने आ रहे हो, लेकिन टेक्स्ट इंडेक्स पर कलेक्शन सिर्फ एक होगा। फिर क्या लिखा है, टोकनाइजेशन एंड स्टेमिंग। अब देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है I am a YouTuber and actor, ये करेगा इसको टोकनाइज कर देगा, यानी कि पहले इसकी एरे बनाएगा, इसकी एरे बनाएगा एंड फिर इसको स्टेम कर देगा। स्टेम का मतलब क्या है, मैंने लिखा हुआ है, जैसे कि मैंने लिखा हुआ है I code and play games, तो इसका क्या हो जाएगा, गेम्स में से एस हट जाएगा, सिर्फ गेम रहेगा, इसको बोलते हैं स्टेमिंग, यानी कि सफिक्स वो हटा देते हैं, ठीक है। जैसे I do, यहाँ पे अगर होता आई I love singing, ठीक है, तो सिंगिंग का सिंग हो जाता, यानी कि जो एनएलपी है बेसिकली नेचुरल लैंग्वेज प्रोसेसिंग, ये स्टॉप वर्ड्स वगैरह हटा देता है, जैसे एम है, आई है, ये सब भी हट जाएंगे। फिर तीसरा है रेलेवेंस स्कोर। रेलेवेंस स्कोर का मतलब क्या है, अब देखिए जब मैं गूगल पे लिखता हूं, ऐसे लिख दिया मैंने I want to learn Python, तो पहला जो रिजल्ट आता है उसकी रैंकिंग किस बेसिस पे है, समझ रहे हो बात को। पहला रिजल्ट पहला ही क्यों आया है, दसवां क्यों नहीं आया, उसका रीजन उसको एक स्कोर दिया जाता है कि भाई आपका स्कोर ये है, आपका ज्यादा स्कोर है इसलिए आप पहले आइए, समझ रहे हो। हमारे केस में, हमारे केस में कैसे मिलता है स्कोर mongodb में, वो भी हम देखेंगे। सबसे पहले देखते हैं कि टेक्स्ट इंडेक्स क्रिएट कैसे होता है। db dot students dot create index बचपन से करते हुए आए हैं। फिर यहाँ पे लिखते हैं हम नाम, किसका, फील्ड का नाम, ठीक है, बायो लिख दिया, और यहाँ पे लिखते हैं हम फिर टेक्स्ट, ठीक है। बचपन में लिखते थे वन या फिर माइनस वन, यहाँ पे लिखते हैं टेक्स्ट। मजे की बात एक और बता देता हूँ, यहाँ पर हम एक ही टेक्स्ट इंडेक्स बना सकते हैं, लेकिन मजे की बात क्या, लेकिन उस एकमात्र टेक्स्ट इंडेक्स में हम मल्टीपल फील्ड्स ऐड कर सकते हैं। मान लेते हैं मैं नेम को भी ऐड कर रहा हूँ ना, नेम को भी ऐड कर रहा हूँ, name text comma bio text, ठीक है। तो एक इंडेक्स बन गया है हमारा नेम टेक्स्ट बायो टेक्स्ट, जिसमें मैं अब फुल टेक्स्ट सर्च कर सकता हूँ, ठीक है, और वो टेक्स्ट चाहे नेम में आए चाहे बायो में आए हमें मिल जाएगा। अब फाइंड कैसे करते हैं, db dot students dot find, ठीक है, जेसन देंगे, पता है अपने को। और यहाँ पे देखो, अब मुझे पता है मल्टीपल फील्ड्स होंगी ही होंगी अगर मैं फुल टेक्स्ट लगा रहा हूँ यहाँ पे, ठीक है। तो कोई एक सिंगल फील्ड तो सर्च करेंगे नहीं हम, ठीक है। तो यहाँ पे लिखते हैं टेक्स्ट, ठीक है, ये दिखाने के लिए कि हाँ भाई टेक्स्ट इंडेक्स में मैं सर्च करना चाह रहा हूँ, ठीक है। अब इसके अंदर दूंगा मैं कि मेरे को क्या सर्च करना है, सर्च लिखूंगा भाई, सर्च, ये सर्च कर दो, ठीक है, ये सर्च कर दो, और यहाँ मैं दूंगा, यहाँ मैं लिखता हूँ यूट्यूबर, ठीक है, चाहे मैं कैपिटल दूं चाहे स्मॉल दूं कोई फर्क नहीं पड़ेगा, केस इनसेंसिटिव है ये, ठीक है। यूट्यूब एरर आ गई है, text index required for text query. हमने ना, हमने गलत चीज कर दी थी, हमने टीचर्स पे क्रिएट कर दिया था इंडेक्स, हमें स्टूडेंट्स पे करना था, स्टूडेंट्स कलेक्शन पे हम, ठीक है। फिर से चलाते हैं फाइंड, दो आ गए, देखो दोनों आ गए, सीता भी आ गई है और श्याम भी आ गया है, देख रहे हो। और मजे की बात क्या है, अगर मैं यूट्यूब भी सर्च करता हूँ तब भी, तब भी सीता आ जाएगी एंड श्याम आ जाएगी, ठीक है। क्यों? क्योंकि उसने स्टेम कर दिया है, उसको आर हटा दिया है, है ना। सिंगर अगर होता तो सिंह वो स्टोर करता। अब मैं सर्च करता हूँ यूट्यूब और कुछ भी लिख सकता हूँ मैं यहाँ पे, यहाँ पे लिख सकता हूँ मैं एक्टर, ठीक है, यूट्यूब लिख दिया और एक्टर लिख दिया। अब कौन कौन से आएंगे, अब भी दोनों ही आएंगे। देखो सीता, ठीक है, श्याम आ गया है पहले एंड फिर आई है सीता, ठीक है। पहले क्या है, श्याम। क्यों? क्योंकि श्याम के बायो में दो मैचेस हैं, यूट्यूब एंड एक्टर दोनों, ठीक है, लेकिन सीता में सिर्फ एक ही मैच है, यूट्यूबर। तो स्कोर इसका ज्यादा है तो ये पहले आया है। हम चेक भी कर सकते हैं स्कोर को, ठीक है। फाइंड में दूसरा आर्ग्यूमेंट देके, दूसरा आर्ग्यूमेंट क्या होता है, प्रोजेक्शन का। प्रोजेक्शन में लिखते हैं स्कोर, स्कोर कुछ भी डाल सकते हैं यहाँ पे, हमारा स्कोर, ठीक है, हमारा स्कोर नाम की एक फील्ड दो जिसकी वैल्यू क्या हो, जिसकी वैल्यू हो स्कोर, है ना। अच्छा, वो स्कोर कहाँ पड़ा होगा, वो पड़ा होगा मेटा में, ठीक है, मेटा में। इसका जो आंसर आएगा, इस क्वेरी का जो आंसर है उसका मेटा data में जाओ, ठीक है, उसके मेटा data में जाओ और टेक्स्ट स्कोर उठाकर लाओ। इसका मतलब ये है, ध्यान से देख लीजिए, ठीक है। इस क्वेरी का रिजल्ट जो है, ठीक है, जो पहले आया था, ठीक है, जैसे ही हिट होगी ना उसका मेटा data होगा, उस मेटा data में जाओ, ठीक है, और टेक्स्ट स्कोर नामक फील्ड उठाकर लाओ और उसको पटक दो हमारा स्कोर नाम की फील्ड, ठीक है। तो इसका आ गया है हमारा स्कोर 1.5 और इसका आ गया है हमारा स्कोर 1। सिंपल सी बात है। क्यों? क्योंकि यहाँ पे दो मैचेस हैं, यहाँ पे सिर्फ एक ही मैच है। मैं जब यूट्यूब सर्च कर रहा हूं तो सीता भी आ गई है और श्याम भी आ गया। अगर मैं चाहता हूं कि भाई सिर्फ वो वाले स्टूडेंट्स लाइए जिनके बायो में यूट्यूब है, एक्टर नहीं है, तो मैं लिखूंगा यूट्यूब माइनस एक्टर, ठीक है, तो एक्टर वाले एक्सक्लूड हो जाएंगे, कोई नई बात नहीं है, बहुत है इतना। अब एक और चीज बताता हूं आपको, जब हम इंडेक्स क्रिएट करते हैं, जैसे कि मैंने नाम और बायो पे दोनों पे कर रखा था, ठीक है, ठीक है, कर दिया, फिर से ड्रॉप करके फिर से किया मैंने, कुछ दिखाना चाहता हूं आपको। मैंने यहाँ पे लिखा सर्च में यूट्यूब और श्याम, बल्कि एक काम करते हैं, लिखते हैं एक्टर और सीता, एक्टर और सीता, ठीक है, सीता का नाम आ गया है और श्याम का बायो का एक्टर आ गया है, ठीक है, लेकिन स्कोर 0.75 है, इसका 1.1 है, ठीक है। ये सॉर्टेड नहीं है, हम सॉर्ट कर सकते हैं, डॉट सॉर्ट लगाए, कोई टेंशन वाली बात नहीं है, ठीक है। अच्छा, स्कोर से वो सॉर्ट हो जाएगा, लेकिन मुद्दा क्या है, मुद्दा ये है कि प्रायोरिटी किस फील्ड को ज्यादा देनी है। प्रायोरिटी, प्रायोरिटी हम डिफाइन कर सकते हैं असल में। ड्रॉप कीजिए फिर से, ठीक है, और फिर से क्रिएट करने जा रहे हैं, और जब आप क्रिएट करोगे ना तो यहाँ पे आप दे सकते हो वेट्स, ऐसे वेट्स, ठीक है। क्रिएट इंडेक्स का दूसरा आर्ग्यूमेंट बचपन में लिखते थे, जैसे कि यहाँ पे हम यूनिक ट्रू किया है, पार्शियल फिल्टर के लिए किया है, उसी तरह यहाँ पे वेट्स, और वेट्स में दे दीजिए किसका कितना स्कोर है। नेम का दे, दे रहा हूं इस बार मैं कि भाई दस हजार स्कोर, बहुत बढ़िया, और बायो का सिर्फ एक, एंटर किया। अब करते हैं एक्टर सीता को सर्च। अब देखो सीता का स्कोर कितना ज्यादा, अब सीता को प्रायोरिटी ज्यादा मिल रही है, ठीक है, और श्याम को कम, क्योंकि उसका मैच जो है वो बायो में है, जिसकी प्रायोरिटी, जिसका वेट कम है। जैसे मैंने आपको बताया कि ये सॉर्ट भी किया जा सकता है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, डॉट सॉर्ट लगा के। ये mongodb बाय डिफॉल्ट नहीं करता है। देखिए पहली बार कुछ इसका बिहेवियर थोड़ा अजीब है, पहली बार इसने सॉर्ट नहीं किया, लेकिन अगर मैं दोबारा से सेम कमांड चलाऊंगा तो ये सॉर्ट कर दे रहा है, पता नहीं क्या सीन है। तो सॉर्ट करेंगे, सॉर्ट डॉट सॉर्ट किया मैंने यहाँ पे, और यहाँ पे जेसन देनी है। जेसन में क्या लिखेंगे, जेसन में ये पूरी कहानी जाएगी ना, पूरी कहानी, ये वाली, ये वाली पूरी कहानी पेस्ट कर दिया, एंटर कर दिया, ठीक है, आ गया भाई, ठीक है। तो इतनी सी बात है। बचपन में हमने देखा है जब हम सॉर्ट लिखते हैं, ठीक है, और यहाँ पे फील्ड का नाम और फिर देते हैं वन या फिर minus one, minus one descending के लिए, वन असेंडिंग के लिए। लेकिन mongodb समझदार है, वो क्या करेगा, वो उसे हम कह रहे हैं कि देखिए हमारा स्कोर से सॉर्ट करना है एंड सॉर्टिंग ऑर्डर क्या होगा उसका, सॉर्टिंग ऑर्डर होगा वन या माइनस वन नहीं, मेटा की वैल्यू, मेटा में टेक्स्ट स्कोर की वैल्यू से सॉर्ट होगा। ये खुद देख लेगा, ये इसको पता है कि ये डिसेंडिंग में ही करना होगा, इसलिए इसने वन या माइनस वन नहीं लिया। तो मैं ये कह सकता हूं कि ये जो है ना, ये खुद में, ये जो इतनी सी चीज है, ये खुद में एक रिलेवेंस ऑर्डर बता रहा है। समझ रहे हो बात को? मैं बचपन में लिखता था dot sort age minus one या फिर डॉट सॉर्ट एज वन, तो हमारा कलेक्शन सॉर्ट हो जाता था on the basis of age by descending या फिर असेंडिंग। लेकिन यहाँ पे क्या है, हमारा स्कोर और इतनी सी चीज, ये क्या बता रही है, ये रिलेवेंस ऑर्डर बता रही है, ये ऑर्डर बता रही है बेसिकली, ठीक है। It is equivalent to one या फिर माइनस वन, ठीक है, ये समझ लीजिए। लेकिन ये हमेशा क्या होता है, डिसेंडिंग ही होता है। क्यों? क्योंकि ऑब्वियसली अगर आप टेक्स्ट सर्च कर रहे हो तो आपको बेस्ट ही देखना है, ठीक है, लीस्ट रिलेवेंट डॉक्यूमेंट आपको नहीं देखना है, बेस्ट मैच देखना है, इतनी सी बात है भाई, ठीक है। आप जब क्रिएट कर रहे होते हैं इंडेक्स, एक और चीज बता देता हूँ, आप जब क्रिएट कर रहे होते हैं इंडेक्स, ठीक है, कई सारी चीज देख लिया हमने, यूनिक देख लिया, पार्शियल फिल्टर करके देख लिया था और वेट्स भी देख लिया है। आप एक और चीज देख, देख सकते हैं यहाँ पे, यहाँ पे मैं लैंग्वेज भी दे सकता हूँ, लैंग्वेज जैसे कि आप उर्दू, हिंदी ये सब दे सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। होता क्या है उससे, उससे देख हम तो इंग्लिश यूज कर रहे हैं ऑब्वियसली, उससे आपकी जो स्टेमिंग होगी, ठीक है, वो थोड़ी चेंज हो जाएगी। जो स्टॉप वर्ड्स होते हैं इज एम, वो थोड़े चेंज हो जाएंगे, समझ रहे बात को। ऑब्वियसली हर लैंग्वेज का तरीका अलग होता है। इंग्लिश में सिंगिंग है जैसे, तो मुझे नहीं पता जर्मनी में, फ्रेंच में, ठीक है, इन सब में कुछ और होता होगा, समझ रहे बात को। और कुछ सपोर्टेड लैंग्वेजेस हैं वही लिख सकते हो आप इसमें ऑब्वियसली, ठीक है। तो indexing की कहानी इतनी ही है। एक और चीज बता देता हूँ, अब आपको indexing आ गई है, ठीक है। अब आप सोच रहे होंगे कि मैं अपने कलेक्शन में देखता हूँ कि इंडेक्स यूज हो रहा है या नहीं हो रहा है, ठीक है। आपने चेक किया, ठीक है, आप ऑफिस में काम कर रहे हो, आपने देखा कि यार indexing नहीं हो रही इसमें तो, ठीक है, आपने indexing की कमांड चला दी, उसमें कलेक्शन जो है, वो जो कलेक्शन है उसमें डॉक्यूमेंट है कितने, सौ करोड़ मान लेते हैं, आपने चला दी, ठीक है। आप खुश कि देखो मैं क्या कर रहा हूं, मैं ऑप्टिमाइज कर रहा हूं चीजों को। होगा क्या, जैसे ही आप क्रिएट इंडेक्स की कमांड चलाते हैं तो वो कलेक्शन हो जाता है लॉक, ठीक है, कलेक्शन लॉक हो जाएगा, सारी क्वेरीज वेट करती रहेंगी, कुछ data नहीं मिलेगा जब तक कि क्रिएट नहीं हो जाता पूरा इंडेक्स, ठीक है। इसका मतलब क्या है, इसका मतलब है कि क्लाइंट को बताना, कहना पड़ेगा कि भाई अभी कोई क्वेरी मत करना, अभी मैं इंडेक्स क्रिएट कर रहा हूं, ठीक है। नहीं, ऐसा नहीं है। आपको बता दूं, यहाँ पे जैसे मैं वेट दे रहा था, यहाँ पे एक और, एक और आर्ग्यूमेंट दे सकता हूं, बैकग्राउंड ट्रू।
दो चीजें होती हैं, फोरग्राउंड एंड बैकग्राउंड। अगर आप ऐसे ही चला देते हैं तो बैकग्राउंड बाय डिफॉल्ट फॉल्स रहता है, यानी कि फोरग्राउंड में वो चीज़ होगी और कलेक्शन लॉक हो जाएगा। लेकिन अगर बैकग्राउंड में करते हैं आप तो सिर्फ वो क्वेरीज ब्लॉक होंगी, अभी भी ब्लॉक होंगी क्वेरीज, लेकिन पूरा कलेक्शन लॉक नहीं है, ठीक है। क्वेरीज अभी ब्लॉक होंगी, वो क्वेरीज ब्लॉक होंगी जो कि इंडेक्स पर डिपेंड कर रही है, समझ रहे हो बात को। लेकिन ऑल अदर क्वेरीज जो कि इंडिपेंडेंट हैं इस इंडेक्स के, वो चलती रहेंगी, ठीक है। तो ये है कहानी इंडेक्स की, ठीक है। इस वीडियो में इतना ही और नेक्स्ट वीडियो की लिंक आपको इधर मिल जाएगी।